हेलो दोस्तों, आज की इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं CorelDRAW के Text Menu के बारे में। डिटेल से समझेंगे, हमेशा की तरह हर एक ऑप्शन को जानेंगे। मेरी हमेशा से कोशिश रहती है कि कॉम्प्लेक्स ऑप्शंस को भी आपको डिटेल से और एक सिंपल लैंग्वेज से समझाना, लेकिन आप में से केवल 20% लोगों ने ही इस चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है। तो अगर आपको मेरी मेहनत अच्छी लगती है, मेरा कंटेंट अच्छा लगता है, तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को ज़रूर दबाएं। ये आपके लिए तो बिल्कुल फ्री है, लेकिन इससे मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है आगे नए वीडियोस बनाने का। तो चलिए आज की इस video को शुरू करते हैं, लेकिन video में आगे बढ़ने से पहले आपके लिए आज एक सवाल आपको बताना है कि अगर ए थ्री साइज़ के पेपर को सेंटर से इक्वली डिवाइड किया जाता है तो आपको किस साइज़ का पेपर मिलेगा। आपके ऑप्शंस हैं A A five size, B A four size, C A two size या डी ए वन साइज़। आप सभी लोग अपना आंसर कीजिए इस video के कमेंट सेक्शन में। सही आंसर मैं आपको दूंगा video के एंड में। तो चलिए बढ़ते हैं अपने आज की इस video में Text Menu की तरफ। तो ये हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और Text Menu हमें मिल जाता है हमारे बिटमैप मेनू के जस्ट बगल में। इससे पहले हमने बिटमैप मेनू को समझा था, ये सारे ऑप्शन को हमने समझ रखा हुआ है। तो अगर आपने मेरी बिटमैप की video नहीं देखी है तो मैंने ऊपर आई बटन पे आपको लिंक दे दिया है, आप वहां से जा कर के मेरी बिटमैप की video देख सकते हो। खैर, इस video में हम बात करेंगे Text Menu के बारे में। Text Menu में हमारा सबसे पहला ऑप्शन है Tabs. Tabs क्या होता है? कई बार आपने इस तरीके के पैराग्राफ्स देखे होंगे। पैराग्राफ में यहाँ पे हमें टैब स्पेसिंग दी जाती है, जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपको देखिए कुछ स्पेस दिख रहा होगा, सेम इक्वल स्पेस आपको यहाँ भी दिख रहा होगा और सेम इक्वल स्पेस आपको यहाँ भी दिख रहा होगा। टैब का इस्तेमाल हम लोग करते हैं जब भी हमको एक इक्वल स्पेस देना होता है अपने पैराग्राफ में, ठीक है। तो उसके लिए हम यहाँ पर टैब का इस्तेमाल करते हैं। इस्तेमाल करना बहुत आसान है। आप सिंपली एक पैराग्राफ यहाँ पे लिखोगे और पैराग्राफ लिखने के बाद में आप Text Menu में टैब पे जाओगे। जैसे ही आप टैब पे क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पे आपको कुछ टैब सेटिंग्स मिल रही हैं। अब ये सेटिंग्स कहाँ पे आपको दिखती हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ, बट उससे पहले थोड़ा सा मैं क्या करता हूँ, इस डॉक्यूमेंट का मैं यहाँ पे यूनिट चेंज कर लेता हूँ और इसको मैं कर लेता हूँ सेंटीमीटर्स। और अब अगर मैं इस पैराग्राफ को एडिट करने पे जाऊँ तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, ये देखिए यहाँ पे आपको कुछ Tabs दिखाई दे रहे हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ना, ये यहाँ पे एक टैब लगा हुआ है, यहाँ पे टैब लगा हुआ है, ये यहाँ पे टैब स्टॉप लगे हुए हैं कि हमें कहाँ कहाँ पे टैब को स्टॉप करना है।
इस टैब स्टॉप की भी सेटिंग हम अपने इस टैब में कर सकते हैं जाकर के टैब सेटिंग में। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, सबसे पहले लिखा हुआ है one point two seven zero centimetre. तो देखिए ये जो हमारा टैब लगा हुआ है यहाँ पे, ये इसी स्पेसिंग पे लगा हुआ है, one point two seven zero centimetres की स्पेसिंग पे लगा हुआ है। इसका अलाइनमेंट लेफ्ट है और जो इसका लीडर्स है वो ऑफ है। अभी हम समझेंगे कि आखिर ये अलाइनमेंट क्या होता है और ये लीडर्स क्या होते हैं, बट अभी उससे पहले हम क्या करते हैं, इन सभी Tabs को यहाँ से पहले कर देते हैं डिलीट और आपको बिल्कुल एक फ्रेश समझाते हैं कि आखिर ये क्या काम करता है। मैंने क्या किया, ये सभी Tabs को डिलीट कर दिया है। तो जैसे देखिए मैंने डिलीट किया, आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि यहाँ पे अभी कोई टैब शो नहीं कर रही है इस पैराग्राफ में, बट अगर मैं इस पैराग्राफ पे क्लिक करूँ तो देखिए यहाँ पे अभी भी आपको सारी Tabs शो हो रही हैं। तो अगर मुझे सभी को डिलीट करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस पैराग्राफ को भी सिलेक्ट करना पड़ेगा और अगर मैं टैब में जाऊँ तो देखिए मुझे यहाँ पे भी इसको रिमूव करना पड़ेगा और सेम चीज़ मुझे यहाँ पे भी करनी पड़ेगी। या फिर हम चाहते तो दोनों पैराग्राफ को एक साथ सेलेक्ट कर लेते, देन हम एक साथ भी उसको डिलीट कर सकते थे। ऑलराइट, तो अब देखिए मैं यहाँ पे जाता हूँ, मैं मेरे पैराग्राफ के ऊपर, तो देखिए मुझे यहाँ पे अब कोई भी Tabs नहीं दिखाई दे रहे हैं। तो अब मुझे टैब क्रिएट करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम टैब पे क्लिक करेंगे और हम यहाँ पे हमें जिस लोकेशन पे टैब को स्टॉप करना है, मान लीजिए मुझे करना है टू सेंटीमीटर के ऊपर पहला टैब, तो मैंने यहाँ पे टू सेंटीमीटर ले लिया और मैंने किया ऐड। तो देखिए जैसे हम ऐड करेंगे यहाँ पे देखिए आपको टू सेंटीमीटर के ऊपर आपको एक टैब मिल जाएगी। ठीक है, ऐसी अगर मुझे सेकेंड टैब देनी है थ्री सेंटीमीटर के ऊपर, तो मैंने थ्री लिख करके ऐड कर दिया। ठीक है, देखिए यहाँ पे आपको फाइव सेंटीमीटर की स्पेस पे आपको ये मिल जाएगा। मतलब दो के बाद आपको कितना टैब चाहिए टू सेंटीमीटर के बाद में। ऐसे अगर मुझे टू के फाइव के बाद मुझे सिक्स पे चाहिए तो मैं यहाँ पे ले लूँगा वन सेंटीमीटर, ठीक है, और ऐड कर दूँगा। ये देखिए मुझे सिक्स सेंटीमीटर पे भी एक टैब स्टॉप मिल गया है और यहाँ पे मैं करूँगा ओके। तो यहाँ पे अब देखिए आपको मिल चुका है एक टू सेंटीमीटर के ऊपर, एक फाइव सेंटीमीटर और एक सिक्स सेंटीमीटर। तो अब अगर मैं यहाँ पे अपने कीबोर्ड के टैब बटन को दबाऊँ तो देखिए ये अपने आप यहाँ पे स्टॉप होगा फाइव सेंटीमीटर के ऊपर, और अगर मैं फिर से प्रेस करता हूँ तो ये स्टॉप होगा सिक्स सेंटीमीटर के ऊपर। सेम यहाँ के लिए भी देखिए होगा और सेम यहाँ इस थर्ड पैराग्राफ के लिए भी होगा। तो इसके इस्तेमाल से हम लोग देखिए यहाँ पे एक इक्वल स्पेसिंग मेंटेन कर पा रहे हैं अपने पैराग्राफ में कि हमको लेफ्ट से कितनी स्पेसिंग को मेंटेन करना है। ठीक है, तो इसलिए हम यहाँ पे टैब स्टॉप को देते हैं। ऑलराइट, कई बार ऐसा भी होता है कि हम जब टैब को देते हैं तो वहाँ पे साथ हमको अलाइनमेंट भी देना पड़ता है। उसका इस्तेमाल हम लोग कब करते हैं, मान लो मैंने यहाँ पे लिख दिया आ, कि पर्टिकुलर्स।
ठीक है। और फिर मैंने यहाँ पे एक टैब मैं यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ और हमने यहाँ पे दे दिया अमाउंट, ठीक है। और उसके बाद में हमने यहाँ पर भी हमने यहाँ पे दे दिया रिमार्क्स, ठीक है। कुछ हमने यहाँ पे लिखा हुआ है कि हमें यहाँ पे पर्टिकुलर्स लिखने हैं, यहाँ पे हमें अमाउंट देना है और यहाँ पे हमें रिमार्क्स मेंशन करने हैं। तो अगर आप इन तीनों टैब को देखिए तो इन तीनों टैब की जो स्पेसिंग है, वो जो अलाइनमेंट है वो लेफ़्ट से अलाइनमेंट है। तो अगर मुझे इसको चेंज करना है तो हम क्या करेंगे और चेंज भी क्यों करना है उसको भी अभी आप समझ लोगे। ऑलराइट, तो हम क्या करेंगे, पहले इसको पूरा सेलेक्ट कर लेंगे और सेलेक्ट करने के बाद हम जाएंगे अपने Text Menu के टैब ऑप्शन में। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे देखिए सारी Tabs क्रिएट होकर के आ गई हैं। तो हमें क्या करना है, ये जो टू सेंटीमीटर वाला टैब है इसका अलाइनमेंट हमें लेफ्ट ही रखना है, बट ये जो 11 सेंटीमीटर पे ये जो टैब लगी हुई है इसका जो अलाइनमेंट है वो हमें करना है डेसिमल में। अब डेसिमल क्या काम करता है वो भी आगे आपको समझ में आ जाएगा। और ये जो रिमार्क्स वाला टैब लगा हुआ है 18 पॉइंट समथिंग पे, 18.4 पे, इसका हमें जो अलाइनमेंट लेना है वो लेना है राइट, ठीक है। तो मैंने इन दोनों का अलाइनमेंट चेंज कर दिया है और मैं यहाँ पे करता हूँ ओके। तो अब देखिए क्या होगा, अब अगर मैं यहाँ पे एंटर करूँ और मैं फिर से टैब दूँ और मुझे यहाँ पे कुछ भी अगर लिखना है, मान लो मैं यहाँ पे कुछ भी लिख देता हूँ, मैंने यहाँ पे लिख दिया है एल जी मॉनिटर, और अब अगर मैं वापस से टैब देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, तो देखिए क्या हुआ, वो टैब यहाँ पे स्टॉप हुआ है। फिर मैंने मैंने टैब दिया तो वो यहाँ पे स्टॉप हुआ है क्योंकि यहाँ पे टैब लगा हुआ है। और अब मैंने अगर फिर से टैब दिया वो देखिए यहाँ पे स्टॉप हुआ है। अब यहाँ पे हमने क्या लगाया था, डेसिमल। डेसिमल क्या करेगा, अब मान लो मुझे यहाँ पे कुछ अमाउंट देना है तो मैंने यहाँ पे दे दिया वन थाउजेंड रुपीज़ ट्वेंटी एट पैसा। तो देखिए क्या हो रहा है, जो ये जो आपका डेसिमल लगा हुआ है, डेसिमल का जो लेफ्ट साइड है, ये जो पोर्शन है, इसका जो जो आपका टेक्स्ट आएगा वो इस साइड में जाएगा, बट जो डेसिमल के बाद का जो पॉइंट है, जो आपके नंबर्स हैं वो आपके राइट साइड में मूव करेंगे। ऐसे अगर मैंने रिमार्क्स में मुझे यहाँ पे कुछ भी लिखना है, मैंने यहाँ पे दे दिया वाइट मॉनिटर, तो आप देख पा रहे होंगे कि इसका जो अलाइनमेंट है वो देखिए राइट साइड में चल रहा है, क्योंकि मैंने इसका जो अलाइनमेंट अलाइनमेंट क्योंकि इसका जो अलाइनमेंट है वो मैंने राइट साइड में दिया हुआ था। ऐसे अगर मैं फिर से नीचे आ जाऊँ, मुझे फिर से अगर यहाँ पे कुछ लिखना है, मैंने यहाँ पे लिख दिया सी पी यू और मैंने यहाँ पे इसका भी मैंने कुछ अमाउंट दे दिया एग्जाम्पल के लिए twenty five hundred rupees forty पैसा। तो आप एक चीज़ गौर कीजिए कि आपका जो नंबर्स हैं वो देखिए एक के जस्ट नीचे दूसरा आ रहा है, जो डेसिमल है देखिए वो बिल्कुल अलाइंड होकर के आ रहा है, इसलिए हम डेसिमल का यूज़ करते हैं अपने टैब सेटिंग के अंदर। तो और यहाँ भी अगर मुझे कुछ लिखना होगा तो वो हम यहाँ पे लिख सकते हैं। मान लो मुझे मैंने यहाँ पे लिख दिया राइजन नाइन, तो देखिए इसका अलाइनमेंट देखिए राइट में होकर के आ रहा है। ऑल राइट, तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे टैब की सेटिंग को दे सकते हैं और टैब के अलाइनमेंट को भी दे सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे दिया है लीडर्स। अब ये लीडर्स क्या करता है, लीडर्स की यहाँ पे देखिए सेटिंग भी दी हुई है। यहाँ से हम ऑन या ऑफ करते हैं, देन उसकी सेटिंग हम यहाँ से मेंटेन करते हैं। अब ये क्या काम करता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। मान लो मैंने यहाँ पे कुछ, मैं पहले इसको कर देता हूँ डिलीट पूरा, और हमने यहाँ पे कुछ भी लिख दिया। मान लो मैंने यहाँ पे लिख दिया टेक्स्ट, उसके बाद मैंने यहाँ पे टैब स्पेस दिया, मैंने यहाँ पे दो टैब स्पेस दिए, उसके बाद मैंने यहाँ पे लिखा पैराग्राफ, ठीक है। उसके बाद फिर से मैंने यहाँ पे एक टैब स्पेस दिया और मैंने यहाँ पे कुछ भी लिख दिया। मान लो मैंने यहाँ पे लिख दिया प्रॉपर्टी, मैंने पूरा सेलेक्ट किया, मैं टैब में गया और मैंने यहाँ पे जो इसका लीडर है वो इसका मैंने ऑन कर दिया। तो हम इस पर क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे मैंने इसको ऑन कर दिया। ऐसे अगर मुझे यहाँ पे भी अगर ऑन करना है, डेसिमल वाले पर भी ऑन करना है, तो मैंने यहाँ पे भी क्लिक किया और मैंने इसको भी ऑन कर दिया। तो देखिए ऑन करने होते देखिए आपको देखिए यहाँ पे कुछ डॉट्स दिखाई देने लगे हैं। इन डॉट्स को ही हम यहाँ पे लीडर ऑप्शन से जाके मेंटेन करते हैं। आप जैसे ही यहाँ पे जाओगे तो यहाँ पे लीडर सेटिंग दिखा रहा है। लीडर सेटिंग क्या होता है कि एक टैब से जो दूसरा टैब होता है उनकी जो बीच की स्पेस होती है उसको ये फिल करता है। तो उसको फिल करने के लिए ये जिस कैरेक्टर का यूज़ करेगा वो कैरेक्टर हम यहाँ से देते हैं। मान लो मैंने यहाँ पे दे दिया है स्टार, तो अब ये क्या करेगा, देखिए यहाँ पे स्टार से इस स्पेसिंग को फिल करेगा। स्पेस हमें कितनी देनी है वो हम यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है, कि हमको ज़्यादा स्पेस देनी है एक से दूसरे स्टार के बीच में, या हमें कम स्पेसिंग देनी है तो वो भी हम यहाँ से मेंटेन कर सकते हैं। रिव्यू देखिए आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है, ऑल राइट। तो इस तरीके से हम यहाँ पे कर देंगे ओके। तो अब देखिए क्या हो रहा है कि जब भी हम यहाँ पे आ, क्या करेंगे, हम जब यहाँ पे वो देंगे आपका टैब स्पेस देंगे, तो ये देखिए टैब स्पेस देने से क्या हो रहा है, यहाँ पे देखिए आपको वो टेक्स्ट लिख करके आ रहा है जो भी लीडर्स में हमने सेट किया हुआ था, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हम यहाँ पे टैब मेनू को यूज़ कर सकते हैं। ऑल राइट, Text menu में जो हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है वो है कॉलम। कॉलम क्या काम करता है, कई बार आपने देखा होगा न्यूज़पेपर्स में कि कुछ इस तरीके के देखिए यहाँ पे कॉलम्स बने रहते हैं। मतलब न्यूज़ को जो लिखा जाता है वो आपकी जैसे यहाँ से न्यूज़ स्टार्ट हो रही है इस पैराग्राफ से, तो वो यहाँ तक गई है, देन यहाँ के बाद में फिर वो यहाँ से स्टार्ट हो गई है, देन वो यहाँ पे जाके एंड हुई है, देन कॉन्टिन्यूअस में वो यहाँ पे स्टार्ट हो गई है, ठीक है। तो ये जो आप देख पा रहे हैं ये पैराग्राफ्स के अंदर जो है यहाँ पे कॉलम्स मेंटेन किए गए हैं। जैसे कि आप यहाँ देखिए वन टू एंड थ्री, इस न्यूज़ के लिए यहाँ पे थ्री कॉलम्स बनाए गए हैं। ऐसे ही आप जो भी टेक्स्ट लिखते हो उस टेक्स्ट के अंदर आप अपने कॉलम्स को मेंटेन कर सकते हो। आ, पहले मैं क्या करता हूँ, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। ऑलराइट, तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक टेक्स्ट बॉक्स को बनाते हैं और टेक्स्ट बॉक्स बनाने के बाद में हम क्या करते हैं, इसके अंदर कोई भी प्लेस होल्डर टेक्स्ट ले लेते हैं, मतलब एक डमी टेक्स्ट हमने यहाँ पे फिल कर लिया है।
अब मुझे क्या करना है, इस टेक्स्ट को मुझे कॉलम में कन्वर्ट करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, Text menu में जाएंगे और अपने कॉलम्स ऑप्शन में जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे आपको डिफ़ॉल्ट पहले से ही आपको एक कॉलम दिखा रहा है। तो आपको जितने कॉलम बनाने हैं, मुझे मान लो थ्री कॉलम बनाने हैं। देखिए आपको देखिए यहाँ पे प्रीव्यू भी दिखाई दिखाई दे रहा है साथ साथ कि यहाँ पे आपको देखिए थ्री कॉलम्स बन करके आ रहे हैं, ठीक है। अब इन कॉलम्स की डिटेल भी देखिए आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। डिटेल में क्या क्या है, कॉलम, कॉलम की विड्थ और उसकी गटर, तीनों क्या काम करते हैं मैं भी बताऊंगा अभी आपको। तो जो हमारा फर्स्ट कॉलम है उसकी विड्थ इतनी है, सेकंड कॉलम की विड्थ इतनी है, थर्ड कॉलम की विड्थ इतनी है। आ, अभी चूंकि यहाँ पे देखिए टिक लगा हुआ है इक्वल कॉलम विड्थ, मीन्स जो भी कॉलम होंगे उनका जो विड्थ होगी वो इक्वली डिवाइड होगी। तो अगर आपको ऐसा नहीं चाहिए तो आप यहाँ पे अनटिक कर दीजिए इसको। तो अब अब क्या है कि इन तीनों की जो विड्थ है वो आप अलग अलग कंट्रोल कर सकते हो। मीन्स अगर आपको इसको ज़्यादा बड़ा करना है या इसको छोटा रखना है तो वो आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। और अगर ऐसा नहीं करना है आपको तो ना आप इक्वल पे क्लिक रखो तो आपके जो जितने भी कॉलम्स हैं वो सारे इक्वल डिवाइड होकर के आएंगे, इक्वल साइज में, इक्वल विड्थ में। आ, उसके बाद देखिए यहाँ पे दिया है गटर। गटर क्या करता है, ये जो एक आ, एक आपका ये जो यहाँ पे कॉलम है और ये जो सेकंड कॉलम है, मैं भी क्या करता हूँ, मैं भी इसका जो है आ, पहले मैं इसको यहाँ से करता हूँ ओके, और इसको मैं यहाँ से जस्टिफाई कर देता हूँ। अब देखिए आपको साफ साफ दिखाई दे रहा होगा कि इस कॉलम से इस कॉलम के देखिए बीच में इतनी यहाँ पे गैप दी हुई है। ये जो गैप है इसी को बोलते हैं गटर। अब इसी को ही मेंटेन करने के लिए हम यूज़ करते हैं इस ऑप्शन को। तो अगर मुझे इस गटर स्पेसिंग को कम करना है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको घटा सकते हैं। ये देखिए जैसे इसको घटाएंगे तो क्या होगा, ये जो बीच की जो गटर स्पेसिंग है ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे कम हो जाएगी। तो इस तरीके से हम यहाँ पे इस गटर साइज़ को भी मेंटेन कर सकते हैं। ऑलराइट, उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको फ्रेम सेटिंग दी हुई है। अब ये फ्रेम सेटिंग क्या होती है कि यहाँ पे देखिए पहला ऑप्शन यहाँ दिया गया है maintain current frame width, means ये जो हमारा जो टेक्स्ट लिखा हुआ है इसका जो पूरा फ्रेम है, ठीक है, ये क्या कर रहा है, ये अभी इसके साइज़ को मेंटेन कर रहा है। मीन्स अभी देखिए मैं क्या करूँ, मैं अगर इसका विड्थ घटाता हूँ तो देखिए ये जो आपका फ्रेम साइज़ है इसके ऊपर देखिए कोई भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है। ये जो टेक्स्ट आपका है उस टेक्स्ट का ही केवल जो विड्थ है, वो जो कॉलम है उसका देखिए केवल जो विड्थ है वो घट या बढ़ रहा है। बट अगर हम इसको यहाँ पे क्लिक कर दें ऑटोमेटिकली एडजस्ट फ्रेम विड्थ, अब क्या होगा कि अब अगर हम इसकी जो विड्थ है उसको कम, कम करेंगे तो देखिए क्या होगा, ये जो हमारा ये जो फ्रेम बना था ये इस फ्रेम के साइज़ को भी साथ ही साथ कम करेगा। ये देखिए, ठीक है ना। तो अगर आपको फ्रेम सेटिंग के अंदर ऑटोमेटिकली रखना है तो आप उसको भी रख सकते हो, या अगर आपको करंट फ्रेम के हिसाब से चलना है देन आप यहाँ पे टिक रखोगे मेंटेन करंट फ्रेम विड्थ, जो कि डिफ़ॉल्ट ऑलरेडी सेट होता ही है।
मैं यहाँ पे करता हूँ इसको ओके, और कुछ इस तरीके से हम यहाँ पे कॉलम्स को भी यूज़ में ले सकते हैं। ऑलराइट, इसको हम कर देते हैं डिलीट और बढ़ते हैं अपने अगले ऑप्शन की तरफ। नेक्स्ट ऑप्शन हमारे यहाँ पे दिया गया है bullet and numbering. Bullet and numbering क्या होता है कि जब भी आप कुछ ऐसा लिखते हो जहाँ पे आपको पॉइंट्स लिखने होते हैं, हेडिंग्स लिखनी होती है और हेडिंग्स के अंदर सब हेडिंग या उसके अंदर मुझे आपको कुछ कंटेंट मेंटेन करना होता है, तो वहाँ पे आप यूज़ करते हो बुलेट का। मान लो मैंने यहाँ पे आ, कुछ मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है आ, कि Text menu, मैंने यहाँ पे लिख दिया Text menu. अब ये जो Text menu है ये हमारी मेन हेडिंग के रूप में काम करेगी और जो उसके अंदर जो कुछ ऑप्शंस होंगे जैसे कि Tabs या कॉलम, ठीक है, कॉलम, ये जो इसके अंदर के ऑप्शंस हैं वो मैंने यहाँ पे आज जस्ट आपको समझाने के लिए बताया हुआ है, या फिर बुलेट एंड नंबर, ठीक है। हमें दिखाना है कि ये जो सबसे ऊपर हेडिंग है ये एज ए हेडिंग वर्क करेगी और उसके अंदर का ये जो कंटेंट है ये एक सब हेडिंग के रूप में आएगा। तो इसको हम डिफाइन कर सकते हैं बुलेट एंड नंबरिंग के थ्रू। हम क्या करेंगे, सिंपली पहले इसको सिलेक्ट कर लेंगे जितना पार्ट हमको बुलेट एंड नंबरिंग में देना है। उसके बाद हम जाएंगे Text menu में और यहाँ पे क्लिक करेंगे बुलेट एंड नंबरिंग के ऊपर। आप देखिए जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे तो अभी यहाँ पे कुछ भी एक्टिवेट नहीं है क्योंकि यहाँ से भी हमने इसको एक्टिवेट नहीं किया है। जैसे ही आप लिस्ट पे क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पे सारे ऑप्शन एक्टिवेट होकर के आ जाएंगे और यहाँ पे देखिए आपको प्रीव्यू भी दिखाने इसने शुरू कर दिया है। यहाँ पे देखिए सबसे पहला ऑप्शन दिया गया हमारे लेवल्स। लेवल्स क्या होता है कि जब भी हम कोई हेडिंग बनाते हैं और उस हेडिंग के अंदर कोई सब हेडिंग्स या कुछ पॉइंट्स देते हैं तो उनको हम बोलते हैं लेवल्स। समझाने के लिए मैं आपको एक इमेज दिखाता हूँ। जैसा कि यहाँ पे आप एक इमेज देख पा रहे हैं कि यहाँ पे देखिए कुछ एक हेडिंग लिखी हुई है, उस हेडिंग के अंदर दो पॉइंट दिए गए हैं, पॉइंट वन एंड पॉइंट टू। लेकिन इस पॉइंट टू के अंदर भी यहाँ पे देखिए आपको चार पॉइंट दिए गए हैं, A B and C D, और उस ए पॉइंट के अंदर भी अगेन दो पॉइंट दिए हुए हैं, वन एंड टू। तो ये क्या होता है, ये पूरा लेवल मेंटेन होता है। जैसे कि देखिए ये हमारा फर्स्ट लेवल है, फर्स्ट लेवल के अंदर ये हमारा सेकेंड लेवल है ए बी सी डी वाला, और उसके अंदर देखिए ये हमारा थर्ड लेवल आ गया। तो इस तरीके से हम क्या यहाँ पे मल्टीपल लेवल्स में जा सकते हैं, लेवल वन लेवल टू। तो हमको ये जो सेटिंग करनी है वो किस लेवल के लिए करनी है, पहले हमको वो लेवल चूज़ करना पड़ेगा। तो हमें सेटिंग करनी है अपने फर्स्ट लेवल के लिए, मीन्स ये जो हमारा है ये हमारा लेवल वन है, तो हमें लेवल वन के लिए ही सेटिंग करनी है। बट अगर आपको लेवल टू या लेवल थ्री के लिए करनी है देन आप फिर वो लेवल चूज़ करोगे। ऑल राइट, तो फिर यहाँ पे देखिए आपसे पूछ रहा है टाइप।
टाइप में कि ये जो आपने बुलेट लगाई है, ये बुलेट्स को आपको नंबर फॉर्म में लेके जाना है या किसी सिंबॉलिक फॉर्म में लेके जाना है। अगर आप इसको सिंबॉलिक फॉर्म में लेके जाओगे, देखिए जैसे यहाँ पे सर्कल लगा हुआ है तो इसको हम लोग बोलते हैं बुलेट्स। सर्कल के अलावा बहुत सारे ऑप्शंस हो सकते हैं, बहुत सारे सिंबल्स हो सकते हैं आपकी अपनी मर्जी के, बट उन सभी को हम बुलेट्स बोलेंगे। बट जहाँ पे हम ए बी सी डी या रोमन या वन टू थ्री फोर की बात करेंगे, उनको हम लोग नंबर्स में लेके जाएंगे। तो अगर आप देखिए नंबर पे क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पे one two three four numbering form में चलना शुरू हो जाएगा। ऑलराइट, तो मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ पहले बुलेट। और बुलेट में क्या होगा, यहाँ पे देखिए आपको ग्लिफ के अंदर बहुत सारे आपको सिंबल्स मिल जाएंगे। आप इसमें से जो मन चाहे आप वो सिंबल यूज़ कर सकते हो एज ए अपने बुलेट में। तो मैंने मान लो ये जो एरो है मैंने इसको यूज़ करना चाहा तो देखिए यहाँ पे ये सीनों में यहाँ पे देखिए एरो बन करके आ जाएगा। या अगर आप कोई और भी अगर आप लेना चाहो सिंबल तो वो सिंबल भी आप यहाँ से ले सकते हो। देखिए वो सिंबल यहाँ पे बन करके आ जाएंगे। बट इसके अलावा अगर आप चाहते हो कि जो हमारा फॉन्ट है, जैसे कि एरियल हो गया, टाइम्स ऑफ रोमन, बहुत सारे फॉन्ट्स हैं, उन फॉन्ट्स के अंदर कोई ऐसा सिंबल है जो कि आपको यूज़ करना है एज ए बुलेट में, तो फिर आप क्या करोगे, यहाँ पे क्लिक करोगे यूज़ पैराग्राफ फॉन्ट और हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। ठीक है, जब आप यूज़ पैराग्राफ फॉन्ट पे क्लिक करोगे तो क्या होगा कि यहाँ पे जब भी आप कोई सिंबल लोगे तो वो क्या करेगा, वो एज ए आपका जो पैराग्राफ है उसकी ही तरह वो उसको बिहेव करेगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए उसने क्या किया, देखिए यहाँ पे साइज़ इसने इसको लॉक कर दिया है। अब वो क्या कर रहा है, जो आपका फॉन्ट का साइज़ है ट्वेल्व, वो उसी को लेकर के जाएगा जो आपके पैराग्राफ का साइज़ है। बट अगर हम इसको यहाँ से ऑफ कर दें पैराग्राफ फॉन्ट को, तो देखिए क्या हो रहा है, वो आप इस जो बुलेट का साइज़ है उसको भी आप इंडिविजुअली इसको आप एडजस्ट कर सकते हो। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है टेक्स्ट फ्रेम टू लिस्ट। यहाँ पे अगर आप इसका जो साइज़ है वो बढ़ाते हो तो देखिए ये जो आपका टेक्स्ट फ्रेम बना हुआ है उससे आपकी बुलेट की कितनी दूरी होनी चाहिए। तो जितनी दूरी आप यहाँ पे बढ़ाते जाओगे, मैंने यहाँ पे ले लिया है मान लो थ्री सेंटीमीटर, तो वो क्या करेगा, देखिए थ्री सेंटीमीटर की देखिए उसने यहाँ पे गैप मेंटेन कर दिया है आपके टेक्स्ट बाउंड्री से बुलेट के बीच में। तो अगर आपको यहाँ पे कोई साइज़ मेंटेन करना है, कोई डिस्टेंस मेंटेन करना है, देन उसकी वैल्यू आप यहाँ पे पुट करोगे। मैं यहाँ पे इसको ज़ीरो ही कर लेता हूँ क्योंकि मुझे बीच में कोई स्पेस नहीं चाहिए। और उसके बाद यहाँ पे साइज़ कि अगर आपको बुलेट का साइज़ बड़ा करना है तो फिर बुलेट का साइज़ आप बड़ा रख सकते हो, जितना भी बड़ा आपको साइज़ चाहिए आप उतना बड़ा साइज़ यहाँ पे बुलेट का रख सकते हो। मैं यहाँ पे वापस इसको फिफ्टीन ले लेता हूँ। उसके बाद देखिए हमारे यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है base line shift. Base line shift क्या करता है कि ये जो आपका ये जो बुलेट लगा हुआ है इस लाइन के जस्ट सामने, मतलब बिल्कुल उसके पैरेलल में लगा हुआ है बुलेट। अगर आप चाहते हो कि जो बुलेट हमारा है वो टेक्स्ट के ऊपर या टेक्स्ट से नीचे मेंटेन हो, तो वो हम यूज़ करेंगे उसके लिए base line shift. Base line में क्या है कि अगर आप वैल्यूज़ को पॉजिटिव में लेकर के जाओगे तो देखिए ये ऊपर की तरफ मूव करेगा, आपका जो बुलेट है वो ऊपर की तरफ मूव करेगा। बट अगर आप इसकी वैल्यूज़ को माइनस में लेके जाओगे तो ये क्या होगा, ये माइनस मतलब का मतलब है ये नीचे की तरफ शिफ्ट करेगा आपका बुलेट। ये देखिए ये नीचे की तरफ जा रहा है, ठीक है। मैं इसको वापस से ज़ीरो कर लेता हूँ। आ, उसके बाद देखिए यहाँ पे दिया गया है गिल्फ टू लाइन टेक्स्ट। अगर आप इसको बढ़ाते हो तो इन दोनों की जो बीच की स्पेसिंग है, जो बुलेट और जो टेक्स्ट उसकी जो बीच की स्पेसिंग है वो बढ़ेगी। तो अगर आपको जितनी स्पेसिंग चाहिए टेक्स्ट और टैब के बीच में, वो स्पेसिंग आप यहाँ से मेंटेन कर सकते हो, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे दिया गया align lines in the list item. अगर आप इसको टिक रखोगे तो जितनी भी आपकी लाइंस हैं वो आपकी मेंटेन रहेंगी आपके लिस्ट आइटम से। ये जो आपकी लिस्ट्स है इससे आपका मेंटेन होकर के चलेगा, ठीक है। इसको हम कर देते हैं ओके। अब यहाँ पे आप कुछ भी लिखोगे तो वो देखिए वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे वो टैब सॉरी वो जो आपका बुलेट है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे मेंटेन होकर के आ जाएगा। अगर इसको हम वापस से सेलेक्ट करते हैं, मैं वापस से टेक्स्ट में जाता हूँ, बुलेट एंड नंबरिंग पे जाता हूँ और मैं यहाँ पे नंबर पे क्लिक कर देता हूँ तो देखिए यहाँ पे सब कुछ यहाँ पे नंबर्स फॉर्म में आ गया है, वन टू थ्री फोर के फॉर्म में आ गया है। यहाँ पे हमें बहुत सारे फॉर्मेट मिल जाते हैं नंबर्स के लिए। यहाँ पे आप रोमन नंबर्स का इस्तेमाल कर सकते हो, कैपिटल नंबर या कैपिटल रोमन या स्मॉल रोमन का इस्तेमाल कर सकते हो। ऐसे यहाँ पे बहुत सारे सिंबल्स भी दे रखे हैं किसी और लैंग्वेज में, तो आप उनका भी इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर स्मॉल ए बी सी डी या कैपिटल ए बी सी डी का इस्तेमाल भी कर सकते हो। प्रीफिक्स का मतलब क्या होता है कि आप अगर चाहते हो कि ये जो आपकी नंबरिंग है इससे पहले भी कुछ लिख के आना चाहिए तो वो आप लिख सकते हो प्रीफिक्स में। मान लो मैंने यहाँ पे लिख दिया टी एस, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या हुआ कि आप क्या हो रहा है, टी एस लिख करके आ रहा है और टी एस के बाद में जो आपका स्टाइल है ए बी सी डी वो लिख करके आ रहा है। आ, ऐसे ही हमारे यहाँ पे दिया है सफिक्स। मैं इसको क्या करता हूँ, मैं प्रीफिक्स यहाँ से हटा देता हूँ और उसके बाद यहाँ पे दिया है सफिक्स। सफिक्स क्या है, देखिए ये जो आपकी ए बी सी डी लिखी हुई है, जो आपकी नंबरिंग लिखी हुई है, देखिए उसके बाद यहाँ पे डॉट बन करके आ रहा है, यही इसका सफिक्स पार्ट है। आप चाहते हो कि नहीं डॉट नहीं, एक हाइफन लग के आना चाहिए, एक डैश लग के आना चाहिए, देन आप यहाँ पे एक डैश लगा दो तो क्या होगा, एक ही बाद में डैश लग के आएगा। या फिर आपको कॉमा चाहिए तो फिर आप कॉमा लगा दो तो क्या होगा, कॉमा लिख करके आएगा। ऐसे कोई भी सफिक्स आप लगाना चाहो तो यहाँ पे आप सफिक्स को मेंटेन कर सकते हो। बाकी ये जो राइट साइड में जो आपके ऑप्शंस हैं वो जैसे बुलेट में काम कर रहे थे सेम आपके नंबरिंग में भी इस्तेमाल होंगे। ऑलराइट, तो आई होप आपको इतना समझ में आ गया होगा। video अच्छी लग रही हो तो video को लाइक ज़रूर कीजिएगा और आपका अगर कोई भी सवाल होता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप अपना सवाल पूछ सकते हो, मैं वहाँ पे आपको आंसर करूँगा। ठीक है, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ। तो नेक्स्ट ऑप्शन हमारे यहाँ पे दिया गया है ड्रॉप कैप। अब ये ड्रॉप कैप क्या होता है? ड्रॉप कैप जब भी आप कोई पैराग्राफ लिखते हो, मान लो मैं यहाँ ने यहाँ पे एक पैराग्राफ लिख लिया, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक प्लेस होल्डर ले आता हूँ। देखिए जब भी आप कोई पैराग्राफ लिखते हो तो पैराग्राफ में जो हमारा पहला वर्ड होता है उसको हम लोग बड़ा लिख सकते हैं, बड़े में लिख सकते हैं।
उसी को हम लोग बोलते हैं ड्रॉप कैप। तो अगर आप टेक्स्ट में जाओ और ड्रॉप कैप पे क्लिक करो और यहाँ पे आप यूज़ करो यूज़ ड्रॉप कैप, देखिए जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पे इतना बड़ा ये एल लिख करके आ गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है लाइंस ऑफ ड्रॉप, कि आपका ये जो टेक्स्ट है वो कितनी लाइंस को ड्रॉप करेगा। तो यहाँ पे देखिए लगा हुआ है थ्री, तो इसलिए क्या हो रहा है, ये जो एल है वो one two three, three lines के बराबर में आ रहा है। अगर आप यहाँ पे लिखोगे टू तो फिर वो टू लाइंस के बराबर में आएगा, वन करोगे तो वो वन नहीं होगा क्योंकि वन तो ऑलरेडी डिफ़ॉल्ट होता है। तो आप इसको बढ़ा सकते हो, वन से ज़्यादा कर सकते हो, टू थ्री फोर, तो वो उतना बड़ा आपका जो पहला लेटर है वो उतना बड़ा लिख करके आएगा ड्रॉप कैप में। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है स्पेस आफ्टर ड्रॉप कैप, ये जो आपको कितनी स्पेस चाहिए ड्रॉप कैप के बाद में, वो स्पेस आप यहाँ से बढ़ा सकते हो या घटा सकते हो। ठीक है, माइनस में तो नहीं कर सकते बट आप पॉजिटिव वैल्यू में इसको लेके जा सकते हो। उसके बाद यहाँ पे दिया गया use hanging indent. Hanging indent क्या करता है, जो आपने टेक्स्ट लिखा हुआ है, ये जो आपका पूरा टेक्स्ट लिखा हुआ है, तो ये तो ड्रॉप कैप की वजह से यहाँ से आ गया है, बट ये जो नीचे का टेक्स्ट है वो अभी भी आपके एल के बराबर से आ रहा है। तो अगर आप चाहते हो कि नहीं ये भी हमारे इसके इक्वल में ही आए, तो यहाँ पे आप टिक कर लो, तो क्या होगा, ये जो आपका जो बाकी का टेक्स्ट है वो भी आपके ड्रॉप कैप के नीचे नहीं लिख करके आएगा, उसके जो आपका बाकी का टेक्स्ट है उसके ही इक्वली मेंटेन होकर के आएगा। ओके कर देंगे तो वो वैल्यू हमारी सेव हो जाएगी। ऑल राइट, सो करते हैं डिलीट और बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ। Text menu में हमारा नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है टेक्स्ट स्टैटिक्स। टेक्स्ट स्टैटिक्स क्या करता है कि जब भी आप यहाँ पे कुछ लिखते हो, मान लो मैंने यहाँ पे कुछ लिखा, मैंने यहाँ पे लिख दिया टेक्स्ट टेक्स्ट, मैंने यहाँ पे दो बार टेक्स्ट टेक्स्ट लिख दिया। उसके बाद हम यहाँ पे क्लिक करते हैं टेक्स्ट स्टैटिक्स पे, तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा रहा है, जो भी हमने लिखा हुआ है उसकी टोटल यहाँ पे कितने पैराग्राफ बने हुए हैं, कितनी लाइंस हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है ना, टोटल वन पैराग्राफ मैंने यहाँ बनाया हुआ है, टोटल मैंने वन लाइन बनाई हुई है। वर्ड मैंने कितने लिखे हैं, दो वर्ड, देखिए यहाँ पे लिखे हैं टेक्स्ट एंड टेक्स्ट। टोटल मैंने कैरेक्टर्स कितने लिखे हुए हैं, कौन सा फॉन्ट यूज़ किया हुआ है, सभी कुछ आपको यहाँ पे इसके टेक्स्ट स्टैटिक्स में देखने को मिल जाएगा। करते हैं डिलीट इसको और बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ, जो कि है एडिट टेक्स्ट, जो कि अभी एक्टिवेट होकर के नहीं आ रहा है। एडिट टेक्स्ट क्या होता है कि हम जब भी कुछ लिखते हैं, आ, मैं यहाँ पे वापस से लेता हूँ इंसर्ट प्लेस होल्डर, हम जब भी कुछ लिखते हैं उस लिखे हुए टेक्स्ट को हम एडिट करने के लिए भी हम वहाँ पे जा सकते हैं। ऑलराइट, तो ये हमारा कुछ टेक्स्ट लिख करके आ गया है। हम क्या करते हैं, इस पूरे टेक्स्ट को सिलेक्ट ऑल कर लेते हैं और जाते हैं टेक्स्ट के अंदर एडिट टेक्स्ट में। तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे फॉन्ट के ऑप्शन, आप अपना मनचाहा फॉन्ट लगा सकते हो, मनचाहा अपना साइज़ लगा सकते हो, इसको बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन कर सकते हो, सभी कुछ आप यहाँ से कर सकते हो। और जैसे ही आप ओके करोगे उसके बाद आपको पूरा रिजल्ट आपको आपके पेज पर मिल जाएगा। ठीक है, तो जैसे कि आप यहाँ पे अपने पैराग्राफ की या टेक्स्ट की एडिटिंग करते हो, सेम आप वहाँ पर भी कर सकते हो।
उसके बाद बढ़ते हैं अपने अगले ऑप्शन की तरफ। अगला ऑप्शन हमारे यहाँ पे दिया गया है insert format code. Insert format code क्या होता है कि ये अभी देखिए यहाँ पे आपको एक्टिवेट होकर के नहीं आ रहा है। ये एक्टिवेट होकर तब आएगा जब आप यहाँ पे शो नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर्स करोगे। अब show non non printing character क्या होते हैं? ऐसे कैरेक्टर्स जो प्रिंटिंग में नहीं आते हैं बट आपको डिस्प्ले में दिखाई देते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पे अभी क्या है, जहाँ जहाँ पे भी सिंगल स्पेस थी वहाँ पे आपको देखिए डॉट बन करके आ रहा है। मैं जहाँ जहाँ स्पेस दूंगा वहाँ पे देखिए डॉट बन करके आएगा। या मैं जहाँ जहाँ भी टैब स्पेस दूंगा वहाँ पे क्या होगा, देखिए इस तरीके का एक, एक एरो बन के आ रहा है। या क्योंकि मैं यहाँ पे यहाँ यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे टैब स्पेस दे रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरीके के जो कैरेक्टर्स हैं जो कि प्रिंट में नहीं आते हैं वो कैरेक्टर्स को डिस्प्ले करने के लिए आप यूज़ करते हो नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर्स। और ये जो फॉर्मेटिंग कोड है ये भी इसी से रिलेटेड है। तो अगर आपको यहाँ पर एक आपको डैश चाहिए तो वो आप यहाँ से स्पेस के थ्रू ले सकते हो, ठीक है। एक स्पेस आप यहाँ से ले सकते हो। ऐसे ही आपको अगर बड़ी स्पेस लेनी है तो आप एम स्पेस ले सकते हो, आपको छोटी स्पेस लेनी है तो फिर आप एन स्पेस ले सकते हो, आपको टैब लेना है तो आप टैब ले सकते हो। इस तरीके का अगर कोई भी अगर आपको फॉर्मेटिंग कोड इस्तेमाल करना है तो वो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये एक्चुअली जब हम लोग तब यूज़ करते हैं जब बहुत ही हमको माइनर चेंजेस पे काम करना होता है। हमको, हम जो नॉर्मली स्पेस अपनी स्पेस बार से देते हैं वो अगर ज़्यादा आ रही है या कम आ रही है तो, और हमें थोड़ा सा भी अगर हमें उन्नीस बीस की हमें स्पेस ज़्यादा चाहिए तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे फॉर्मेटिंग कैरेक्टर्स का इस्तेमाल कर लेते हैं। साथ ही साथ पैराग्राफ में हमने कहाँ कहाँ पे टैब दी हुई है, कहाँ कहाँ पे हमने स्पेस दी हुई है, वो सभी कुछ अब डिस्प्ले करने के लिए हम लोग यहाँ से नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर्स को ऑन कर सकते हैं। ऑलराइट, उसके बाद ये हमने पूरा पैराग्राफ लिखा हुआ है। इसका मैं साइज़ छोटा कर लेता हूँ, ट्वेल्व कर लेता हूँ, और इसको मैंने देखिए अभी सेलेक्ट कर रखा है। मैं जाता हूँ अपने टेक्स्ट में, यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आ रहा है कन्वर्ट के नाम से। ये कन्वर्ट देखिए अभी एक्टिवेट होकर के नहीं आ रहा है। क्यों? उसका रीज़न ये है क्योंकि इस पैराग्राफ में अभी कुछ और टेक्स्ट भी नीचे की तरफ देखिए वो हाइड था, जो कि मैंने अभी शो कर लिया है। अब मैं अगर टेक्स्ट में जाऊँ तो देखिए अब यहाँ पे आपको वो जो ऑप्शन था वो एक्टिवेट होकर के आ गया है। तो अब अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो क्या होगा कि अभी ये जो पूरा टेक्स्ट लिखा है वो मैंने एक पैराग्राफ में लिखा हुआ है। तो अगर हम यहाँ पे क्लिक करें और यहाँ पे क्लिक कर दें कन्वर्ट टू आर्टिस्टिक टेक्स्ट, तो क्या होगा, ये पूरा पैराग्राफ से हट करके ये आर्टिस्टिक टेक्स्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। ऐसे ही अगर हमारा कोई आर्टिस्टिक टेक्स्ट है उसको हमें पैराग्राफ में कन्वर्ट करना है तो भी हम यहाँ से यूज़ कर सकते हैं।
Simply convert to paragraph text पे क्लिक करके, जिसकी शॉर्टकट की एफ एट होती है, कंट्रोल प्लस एफ एट होती है, ठीक है। ये देखिए ये वापस से मेरा यहाँ पे जो है पैराग्राफ में चेंज हो गया है। उसके बाद बढ़ते हैं अपने अगले ऑप्शन की तरफ। Text menu में हमारा यहाँ पे अगला ऑप्शन दिया गया है पैराग्राफ टेक्स्ट फ्रेम। ये क्या होता है, देखिए ये जो हमारा पैराग्राफ बना हुआ है उसका देखिए यहाँ पे ये देखिए फ्रेम बन के आ रहा है, फ्रेम बन करके आ रहा है कि ये जो टेक्स्ट फ्रेम का बना हुआ है, ठीक है, ये पूरा हमको फ्रेम डिस्प्ले कर रहा है। अगर हमको ये फ्रेम नहीं डिस्प्ले कराना है तो फिर हम क्या करेंगे, पैराग्राफ टेक्स्ट फ्रेम में जाएंगे और यहाँ पे क्लिक कर देंगे शो टेक्स्ट फ्रेम पे। तो क्या होगा, वहाँ से देखिए वो टिक रिमूव हो गया है, जिसकी वजह से ये जो आपको फ्रेम दिखाई दे रहा था वो फ्रेम भी आपको दिखना बंद हो गया है। ऑलराइट, हम वापस जाते हैं अपने पैराग्राफ टेक्स्ट फ्रेम में, इसको फिर से क्लिक करते हैं तो देखिए ये क्या हुआ, ये वापस से आ चुका है। ऑलराइट, उसके बाद देखिए यहाँ पे हमारा अगला ऑप्शन दिया गया है फिट टेक्स्ट टू फ्रेम। अब ये क्या काम करता है, मान लो मैं इसमें से कुछ चीज़ डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, मैंने इसमें से कुछ टेक्स्ट डिलीट कर दिया है, बट जो हमारा ये जो फ्रेम साइज था वो देखिए अभी भी उतने का उतना ही है, और हम चाहते हैं कि जो हमारा बचा हुआ टेक्स्ट है वो एग्जैक्टली इस फ्रेम में फिट हो जाए, उसका जितना भी साइज़ बड़ा होना है वो बड़ा होकर के इस पूरे फ्रेम साइज़ पे आकर के फिट हो जाए। तो हम क्या करेंगे, हम टेक्स्ट में जाएंगे, पैराग्राफ टेक्स्ट फ्रेम में जाएंगे और यहाँ पे क्लिक कर देंगे फिट टेक्स्ट टू फ्रेम। जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए क्या होगा कि ये जो पूरा टेक्स्ट था वो हमारे इस पूरे पैराग्राफ में फिट होकर के आ जाएगा। उसका जो भी साइज़ बड़ा होना है वो साइज़ बड़ा हो जाएगा और हमारे पूरे इस फ्रेम पे आकर के सेट हो जाएगा। ऑलराइट, उसके बाद देखिए यहाँ पे अगला ऑप्शन आपको दिया गया है, उसी में ही इंसर्ट प्लेस होल्डर टेक्स्ट, जो कि अभी डीएक्टिवेट है। डीएक्टिवेट इसलिए है क्योंकि मेरा जो ये जो मेरा पैराग्राफ है उसमें ऑलरेडी कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है, तो इसको हम करते हैं डिलीट और यहाँ से बनाते हैं एक फ्रेश एक नया पैराग्राफ, और इसमें हम कुछ भी नहीं लिखते हैं, मैंने इसमें कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। तो हम जाएंगे टेक्स्ट के अंदर, पैराग्राफ टेक्स्ट फ्रेम में, ये देखिए ऑप्शन यहाँ पे एक्टिवेट होकर के आ गया। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे इंसर्ट प्लेस होल्डर टेक्स्ट, तो CorelDRAW क्या करेगा, एक डमी टेक्स्ट आपको यहाँ पे लिख करके दे देगा। डमी टेक्स्ट बहुत ज़्यादा यूज़ होता है जब भी आप किसी क्लाइंट के लिए कोई मैगजीन, कोई ब्रोशर, कोई फोल्डर डिज़ाइन कर रहे होते हो, बट कंटेंट आपको क्लाइंट ने नहीं दिया होता है, तो उस पूरी डिज़ाइन को फिलअप करने के लिए आपको कंटेंट चाहिए होता है, जो कि इस डमी टेक्स्ट से आप पूरा कर सकते हो। ऑलराइट, उसके बाद हम जाते हैं अपने अगले ऑप्शन पे। तो Text menu के अंदर पैराग्राफ में ही हमारा अगला ऑप्शन दिया गया है क्रिएट एम्प्टी टेक्स्ट फ्रेम। ये क्या काम करता है, कई बार ऐसा होता है कि जो हमारे पास कुछ ऑब्जेक्ट्स होते हैं उन ऑब्जेक्ट्स में भी हमें कुछ लिखना होता है। एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे इलिप्स टूल के थ्रू यहाँ पे एक सर्कल बना लिया है।
और अब हम चाहते हैं कि इस सर्कल के अंदर हमें कुछ लिखना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इस सर्कल को हम सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद में हम जाएंगे टेक्स्ट में और जाएंगे अपने ऑप्शन के ऊपर। देखिए ये एक्टिवेट होकर के आ गया। हम जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए इसके अंदर भी एक आपको टेक्स्ट बॉक्स मिल जाएगा, जहाँ पे क्लिक करके आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो अपना मनचाहा, ठीक है। या फिर आप चाहो तो इसको एज ए डमी टेक्स्ट भी इसको फिल कर सकते हो। ये देखिए मैंने यहाँ पे डमी टेक्स्ट फिल कर दिया है, ठीक है। तो ये जो इसके अंदर का जो टेक्स्ट लिखा हुआ है वो एज ए पैराग्राफ टेक्स्ट ही बिहेव करेगा। आप उसके अंदर वो सारे काम कर सकते हो जो एक पैराग्राफ टेक्स्ट में आप करते हो, ठीक है। उसके बाद आते हैं अपने अगले ऑप्शन की तरफ। तो अगला ऑप्शन देखिए यहाँ पे हमारा दिया गया है लिंक और अनलिंक। ये क्या, ये दोनों क्या करते हैं, लिंक और अनलिंक। लिंक और अनलिंक की मदद से हम कोई भी दो टेक्स्ट बॉक्सेस को आपस में लिंक कर सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे दो टेक्स्ट बॉक्स बनाए, मैंने एक टेक्स्ट बॉक्स पहले ये बनाया और इसको फिल कर लिया मैंने किसी भी डमी टेक्स्ट से, और उसके बाद मैंने यहाँ पे एक टेक्स्ट बॉक्स और बनाया और इसको भी हमने फिल कर लिया एक डमी टेक्स्ट से। और अब हम चाहते हैं कि ये दोनों आपस में लिंक हो जाए। लिंक होने का फ़ायदा क्या मिलेगा कि मान लो ये जो मेरा टेक्स्ट बॉक्स है उसका साइज़ ये है और हम इसमें अगर कुछ भी एक्स्ट्रा टेक्स्ट डालेंगे तो वो ऑटोमेटिकली शिफ्ट हो जाएगा इस बॉक्स के अंदर। तो उसके लिए हमें इन दोनों को लिंक करना होगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन दोनों टेक्स्ट बॉक्सेस को सिलेक्ट करेंगे, जिस पर से हमको टेक्स्ट लेकर के जाना है उसको हम बाद में सिलेक्ट करेंगे। जैसे मान लो मैंने इसको सिलेक्ट किया पहले और इसको सिलेक्ट किया बाद में, तो ये क्या करेगा, ये इस, इस पैराग्राफ से टेक्स्ट इस पर लेकर के जाएगा, ठीक है। मैं जाता हूँ अपने ऑप्शन में और इसको कर देता हूँ लिंक। अब क्या होगा, मैं यहाँ पे अगर मैं कुछ भी टेक्स्ट बढ़ाता हूँ तो देखिए क्या हो रहा है, वो ऑटोमेटिकली टेक्स्ट क्या हो रहा है, मैं लिखना मैंने यहाँ पे लिया बट वो शिफ्ट कर रहा है यहाँ पे। अगर मुझे यहाँ पे अगर बीच में एक, एक कोई लाइन बढ़ानी है तो वो क्या करेगा, ये जो टेक्स्ट, ये जो नीचे का टेक्स्ट है वो ऑटोमेटिकली शिफ्ट कर देगा इस वाले टेक्स्ट बॉक्स में। इन दोनों में लिंक बनाने के लिए हम यूज़ करते हैं लिंक ऑप्शन का, और अगर हमें ये लिंक ब्रेक करना होता है तो फिर हम यूज़ करते हैं अनलिंक ऑप्शन का। अब ये अनलिंक ऑप्शन देखिए अभी डीएक्टिवेट होकर के आ रहा है, वो इसलिए आ रहा है क्योंकि ये जो पैराग्राफ है, ये जो बॉक्स आपका है, इसमें देखिए कुछ टेक्स्ट अभी हाइड हो रहा है, तो इसको हमें बड़ा करना है। अभी देखिए दोनों शो हो रहा है। उसके बाद हम इन दोनों ही बॉक्सेस को सिलेक्ट करेंगे, टेक्स्ट में जाएंगे और यहाँ पे कर देंगे अनलिंक। अनलिंक से क्या हुआ कि अब ये हमारा टेक्स्ट बॉक्स अलग हो चुका है और ये टेक्स्ट बॉक्स अलग हो गया है। अब अगर हम इसमें कुछ भी लिखेंगे तो वो आपस में लिंक नहीं करेगा, ठीक है। करते हैं इसको डिलीट और बढ़ते हैं अपने अगले ऑप्शन की तरफ। तो टेक्स्ट में हमारा अगला ऑप्शन दिया गया है fit text to path. Fit text to path के ऊपर मैंने ऑलरेडी आपको डेडिकेटेड video बना के दे दी है, बट फिर भी मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा समझा देता हूँ। फिट टेक्स्ट टू पाथ क्या करता है, किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर जो एक पाथ होता है उस पाथ के ऊपर हम कुछ लिख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए एक सर्कल बना हुआ है और मुझे सर्कल के चारों ओर ऊपर की तरफ कुछ लिखना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से टेक्स्ट लिया और मैंने यहाँ पे टेक्स्ट में कुछ भी लिख दिया। मान लो मैंने यहाँ पे लिख दिया this is a dummy text, ठीक है। और हम चाहते हैं कि ये जो टेक्स्ट है वो इस ऑब्जेक्ट के चारों ओर सर्कल होकर के लिख के आए, ठीक है। तो पहले हमने टेक्स्ट सेलेक्ट किया, then हमने वो ऑब्जेक्ट सेलेक्ट किया जिसके सराउंडेड हमको वो टेक्स्ट लेकर के आना है। उसके बाद हम जाएंगे Text Menu के ऊपर और यहाँ पे क्लिक करेंगे फिट टेक्स्ट टू पाथ। जैसे ही क्लिक करेंगे ये देखिए आपका जो टेक्स्ट है वो इस पूरे सर्कल के चारों ओर लिख करके आ जाएगा। जैसे जैसे आप टेक्स्ट अगर बढ़ाओगे भी then वो अपने आप यहाँ पे बढ़ता जाएगा। इसके ऊपर मैंने आपको ऑलरेडी डिटेल video दी हुई है, आप सर्च कीजिएगा फिट टेक्स्ट टू पाथ के नाम से, तो आपको मेरी प्लेलिस्ट में वो पूरी video मिल जाएगी। वहाँ मैंने बहुत डिटेल से समझाया हुआ है आपको इस ऑप्शन के बारे में। इसको करते हैं डिलीट और बढ़ते हैं अपने अगले ऑप्शन की तरफ, Text Menu के। Text Menu में देखिए अभी हमारा अगला ऑप्शन दिया गया है स्ट्रेटन टेक्स्ट। स्ट्रेटन टेक्स्ट क्या करता है, मान लो मैंने यहाँ पे कुछ लिखा, मैंने यहाँ पे लिख दिया subscribe my channel if you like my content, ठीक है। अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगता है तो video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। तो टेक्स्ट में हम जाते हैं तो यहाँ पे देखिए अब अब देखिए यहाँ पे एक्टिवेट होकर के आ रहा है स्ट्रेटन टेक्स्ट। स्ट्रेटन टेक्स्ट क्या होता है, कई बार ऐसा होता है कि हम टेक्स्ट को अपने ये जो शेप टूल होता है इसके थ्रू हम थोड़ा सा इसको यहाँ मूव कर देते हैं या इसको हम रोटेट भी कई कई बार इसको हम कर देते हैं। मान लो मैंने यहाँ पे कोई टेक्स्ट था, कोई एक कैरेक्टर था, उसको मैंने यहाँ पे रोटेट किया हुआ है इस तरीके से कुछ, ठीक है। मैंने कुछ इस तरीके मैंने यहाँ पे चेंजेस कर किए हुए हैं और हमें बाद में रियलाइज़ होता है कि नहीं यार ये गलत हो गया, मुझे वापस से इसको नॉर्मल पोजीशन पे लेके आना है जैसे कि ये पहले था। तो हम क्या करेंगे, जाएंगे टेक्स्ट में और क्लिक कर देंगे स्ट्रेटन टेक्स्ट के ऊपर। जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये देखिए आपका पूरा का पूरा टेक्स्ट वापस से रीअसेंबल हो जाएगा जैसे कि आपने लिखा हुआ था। तो कुछ ये काम होता है हमारे स्ट्रेटन टेक्स्ट के बारे में। नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है अलाइंड टू बेस लाइन। अब बेस लाइन क्या होता है कि कई बार ऐसा भी होता है, मान लो मैंने यहाँ पे एक सर्कल लिया और इस सर्कल के ऊपर हमने यहाँ पे कुछ लिखना चाहा तो हमने यहाँ पे कुछ भी लिख दिया, ठीक है। और हमने क्या किया, जैसे कि मैंने बताया था आपको कि हमने इसको फिट टू पाथ कर दिया।
अब फिट टू पाथ करने के बाद हुआ क्या कि अभी तो अगर मुझे इसके ऊपर कुछ चेंजेस करने हो देन हम उस पर आसानी से कर सकते हैं, बट अगर हमने ये जो ऑब्जेक्ट था बीच में इसको अगर मैंने डिलीट कर दिया और अब अगर मुझे इसमें कोई चेंजेस करने हैं तो देखिए क्या प्रॉब्लम करेगा। मुझे अगर मुझे यहाँ पे लिखना हुआ बीच में तो देखिए ये जो टेक्स्ट है वो कुछ इस तरीके से बिहेव करेगा, मतलब वो एक सर्कल में नहीं जा रहा है क्योंकि उसका पाथ तो हमने रिमूव कर दिया है, तो अब वो सर्कल में मूव नहीं कर पाएगा। तो अब हमें हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि ये वापस से एक नॉर्मल पोजीशन पे आ जाए जैसे कि पहले था, देन इसको हम वापस से सर्कल में मेंटेन कर लेंगे। तो हम जाएंगे टेक्स्ट के ऊपर और इस पर क्लिक कर देंगे अलाइन टू बेस लाइन। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे ये जो पूरा टेक्स्ट था वो आपके बेस लाइन से अलाइन होकर के आ जाएगा और उसके बाद क्लिक कर देंगे स्ट्रेटन टेक्स्ट, तो क्या होगा, ये जो पूरा टेक्स्ट था आपका वो प्रॉपर फॉर्मेट में भी लिख करके आ जाएगा। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से हम इन दोनों ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं। ऑलराइट, बढ़ते हैं अपने अगले ऑप्शन की तरफ। तो Text Menu में हमारा अगला ऑप्शन दिया गया है align to base line grid. अब ये क्या काम क्या काम करता है, तो हम आ जाते हैं एक अपने फ्रेश पेज के ऊपर और मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है एक पैराग्राफ और उस पैराग्राफ में हम कुछ भी एक डमी टेक्स्ट ले आते हैं। मैंने मान लो यहाँ पे एक डमी टेक्स्ट ले लिया है। ठीक है, तो उसके बाद हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे क्लिक करते हैं align to base line grid. तो देखिए यहाँ पे किया क्या है कि बहुत ही यहाँ पे माइनर से यहाँ पे चेंज देखने को मिला है, बट इसका एक्चुअल वर्क क्या होता है वो देखने के लिए आपको आना होगा व्यू मेनू में और ग्रिड के अंदर आपको बेस लाइन ग्रिड जो आपका ऑप्शन है इसको यहाँ पे एक्टिवेट करना होगा। देखिए जैसे आप एक्टिवेट करोगे तो यहाँ पे देखिए आपको कुछ लाइंस दिखाई दे रही हैं, जैसे कि आपकी कॉपी के अंदर रूल होती है ना जिस पे आप लिखते हो, यहाँ पे देखिए वैसे ही लाइंस यहाँ पे आपको देखने को मिल रही हैं। तो ये एक्चुअली करता क्या है कि जो भी आपका टेक्स्ट होता है वो इस लाइन से अलाइन कर देता है। देखिए यहाँ पे देखिए जो भी टेक्स्ट आपका लिख के आ रहा है वो देखिए इस लाइन के जस्ट ऊपर ही लिख करके आ रहा है। इसी को हम लोग बोलते हैं बेस लाइन ग्रिड, कि आपका जो टेक्स्ट है वो जो आपकी इस बेस लाइन ग्रिड है इससे बिल्कुल अटैच होकर के अलाइंड होकर के आ जाता है। ऑलराइट, तो अगर आपको कुछ ऐसा यूज़ करना है तो उसके लिए आप अलाइंड बेस लाइन का यूज़ भी कर सकते हो। अगर आप देखिए मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने इसको यहाँ पे वापस से अनटिक कर दिया है। ये देखिए ये जो इसका अलाइनमेंट था वो देखिए ख़त्म हो गया है। अब देखिए लाइन यहाँ पर है बट टेक्स्ट हमारा यहाँ से लिख करके आ रहा है, मीन्स वो बेस लाइन से अब अलाइंड होकर के नहीं आ रहा है। ठीक है, तो अगर आपको कुछ ऐसा यूज़ करना है देन आप बेस लाइन ग्रिड का इस्तेमाल कर सकते हो। आ जाते हैं अपने अगले ऑप्शन की तरफ Text Menu के। Text Menu में हमारा अगला ऑप्शन है यूज़ हाइफेनेशन। हाइफेनेशन क्या होता है कि जैसे जब भी हम कोई पैराग्राफ लिखते हैं तो पैराग्राफ में कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जो एक वर्ड होता है वो कंप्लीट वर्ड उस लाइन में नहीं आ पा रहा होता है, तो एक छोटा सा डैश लग के आ जाता है आधे वर्ड में और आधा वर्ड हमारा जो होता है वो नीचे लिख करके आता है। तो कुछ ऐसा काम करने के लिए हम यहाँ पे हाइफनेशन का इस्तेमाल करते हैं।
ऑलराइट, बढ़ते हैं अपने अगले ऑप्शन की तरफ। तो Text Menu में हमारा अगला ऑप्शन है राइटिंग टूल्स। अब राइटिंग टूल्स क्या करता है, जब भी हम कोई पैराग्राफ में कोई टेक्स्ट लिखते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि उसके अंदर कुछ हमारी स्पेलिंग मिस्टेक्स होती हैं या कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक होती है। तो उन मिस्टेक्स को इम्प्रूव करने के लिए CorelDRAW क्या करता है, हमें सजेशंस देता है उसको इम्प्रूव करने के लिए। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक पैराग्राफ बनाया और उस पैराग्राफ में मैंने यहाँ पे कोई टेक्स्ट ले लिया और इस टेक्स्ट के अंदर हम क्या करते हैं, कुछ स्पेलिंग्स मिस्टेक कर देते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे कुछ स्पेलिंग्स मिस्टेक कर दी हैं। साथ ही साथ साथ हम क्या करते हैं, यहाँ पे हमने वॉज के बाद में कॉमा लगा दिया, ठीक है, जो कि एक ग्रामेटिकल मिस्टेक है। उसके बाद हम जाते हैं टेक्स्ट के अंदर, राइटिंग टूल्स में स्पेलिंग चेक के अंदर। तो देखिए जहाँ जहाँ भी हमने स्पेलिंग मिस्टेक की होगी वो वहाँ पे हमें करेक्ट स्पेलिंग शो करेगा और उसको हम रिप्लेस कर सकते हैं। ऐसे अगर हम ग्रामेटिकल में जाते हैं तो देखिए हमको दिखा रहा है कि आपने यहाँ पे जो नो वन लिखा हुआ है उसके बाद उसका सही वर्ड क्या होना चाहिए, वो हमको देखिए यहाँ पे एक पूरा सेंटेंस भी लिख करके आ रहा है कि ये सेंटेंस आपका बन करके आ जाएगा। अगर आपको आगे मूव करना है, यहाँ पे चेंजेस नहीं करने हैं, तो हम यहाँ पे स्किप करेंगे तो वो देखिए क्या होगा, वो नेक्स्ट ऑप्शन पे आ जाएगा। हम वापस से क्लिक करेंगे तो वो नेक्स्ट। ऐसे ही जहाँ जहाँ पे भी आपको चेंज करना होगा वहाँ वहाँ के ऊपर आप यहाँ पे इसको देख सकते हो कि कहाँ कहाँ पे हमने गलती की हुई है। ऐसे देखिए हमने यहाँ पे वॉस के बाद में कॉमा लगाया हुआ था। यहाँ पे अगर हम जाएँ और इसको चेक करें ग्रामेटिकल मिस्टेक में और इसको मैं यहाँ से स्किप करता हूँ तो यहाँ पे देखिए इसको मैं रिप्लेस करने का ऑप्शन आ रहा है और ये देखिए यहाँ पे दिखा रहा है कि वास के बाद में जो क्वामा लगा हुआ है, ये क्वामा यहाँ पे या तो ये कुछ इस तरीके से होना चाहिए, ठीक है। तो जो भी अगर आपको अगर सही लगता है तो वो आप यहाँ से इसको रिप्लेस करके उसको सही कर सकते हो, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए एक स्पेस के बाद में क्वामा आ रहा था तो उसने क्या किया, यहाँ पे इस स्पेस को रिमूव कर दिया और क्वामा को उसके जस्ट पास में ले आया, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे चेंजेस कर सकते हो, ग्रामेटिकल या स्पेलिंग मिस्टेक्स के चेंजेस कर सकते हो। इसको करते हैं डिलीट और बढ़ते हैं अपने अगले ऑप्शन की तरफ। तो टेक्स्ट में हमारा अगला ऑप्शन है चेंज केस। चेंज केस क्या करता है कि मान लीजिए मैंने यहाँ पे कुछ भी लिखा, टेस्ट डमी टेक्स्ट, ठीक है, और मैंने इसको सिलेक्ट किया और हमें क्या करना है, इसके केस को चेंज करना है। तो हम क्या कर सकते हैं, इस पूरे टेक्स्ट को एक अपर केस में लिख सकते हैं। तो हम सिर्फ अपर केस को चूज़ करेंगे, ओके करेंगे तो पूरा टेक्स्ट हमारा अपर केस में लिख करके आ जाएगा। ऐसे अगर मुझे लोअर केस में लिखना है तो हम लोअर केस में लिख सकते हैं, या फिर अगर मुझे टाइटल केस में लिखना है जिसमें हर पहला जो वर्ड का जो पहला लेटर होता है वो कैपिटल में आता है, तो कुछ इस तरीके से भी हम कर सकते हैं। ये आपका आर्टिस्टिक टेक्स्ट और पैराग्राफ टेक्स्ट दोनों पे काम करता है, ठीक है। बहुत यूज़फुल ऑप्शन है। कई बार ऐसा होता है कि हमने जल्दी जल्दी में पूरा ही हमने मैटर स्मॉल में टाइप कर दिया होता है, बट हमको वो टाइटल केस में चाहिए होता है या कैपिटल फॉर्म में चाहिए होता है, तो उसको हम आसानी से चेंज केस के थ्रू चेंज करके उसको मेंटेन कर सकते हैं। ऑलराइट, बढ़ते हैं अपने अगले ऑप्शन की तरफ। तो Text Menu में हमारा अगला ऑप्शन दिया गया है मेक टेक्स्ट कॉम्पिटेबल, जो कि अभी डीएक्टिवेट होकर के आ रहा है। ये बेसिकली ऑप्शन क्या करता है, आ, मैं पहले कुछ टेक्स्ट ले आता हूँ। ये बेसिकली क्या करता है, जब भी आपने यहाँ पे कोई टेक्स्ट लिखा और उसको आपने एक्सपोर्ट करना है वेबसाइट पर्पस के लिए, ठीक है, तो उसको हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं यहाँ पे जाकर के मेक टेक्स्ट वेब कंपेटेबल पे। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको जो प्रॉपर्टी टूल बार दिख रही है वो बदल जाती है। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए, ये हमारी प्रॉपर्टी टूल बार पे ये जो ऑप्शन है वो देखिए बदल गए हैं। जो भी हमारे बुलेट के ऑप्शंस थे वो देखिए आपको यहाँ पे नहीं मिलेंगे, क्योंकि जब भी हम कोडिंग करते हैं अपने एच टी एम एल में तो बुलेट को लगाने के लिए वहाँ पे दूसरे कोड होते हैं। वहाँ पे हम लोग पैराग्राफ के अंदर केवल जो है एक सिंबल लगाने से हम बुलेट का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो वो क्या कर रहा है, वो उस पूरे टेक्स्ट को उसने क्या कर दिया है, कॉम्पेटेबल बना दिया है वेब के लिए। बट अगर हमें नहीं चाहिए तो हम वापस से क्लिक करेंगे, वो वापस से हमारा डिफ़ॉल्ट जैसे कि पहले था वो वैसे ही बन करके आ जाएगा। ऑलराइट, बढ़ते हैं अपने अगले ऑप्शन की तरफ। नेक्स्ट ऑप्शन हमारा यहाँ पे दिया गया है एनकोड का। एनकोड ऑप्शन हम कोई ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं, बहुत यूज़फुल ऑप्शन नहीं है। I think हमने कभी तो मैंने मैंने पर्सनली कभी उसका इस्तेमाल ही नहीं किया। एनकोड बेसिकली करता क्या है कि जो भी आपने यहाँ पे टेक्स्ट लिखा हुआ है, जैसे कि आपने यहाँ पे लिखा हुआ है एरियल फॉर्म में, तो यहाँ पे देखिए उस फॉन्ट की बहुत सारी अलग अलग एनकोडिंग्स होती हैं, जिन एनकोडिंग्स का इस्तेमाल करके अपने फॉन्ट को हम यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली करता क्या है, यहाँ पे आपकी जो टेक्स्ट की जो कोडिंग है वो देखिए यहाँ पे चेंज कर देता है, जो उसका एनकोड कर देता है उसको अलग एक एनकोड फॉर्म में लिख देता है। तो कुछ इस काम को करने के लिए हम यहाँ पे एनकोडिंग का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, जो कि मुझे I think तो कभी ज़रूरत नहीं पड़ी। आ, उसके बाद हमारे यहाँ पे टेक्स्ट में यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन और आते हैं, एक टेक्स्ट और एक ग्लिम्स। ये दोनों ही हमारे डॉकर के ऑप्शंस हैं। अगर हम यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए हमारा टेक्स्ट का पूरा डॉकर ओपन होकर के आ जाएगा, जो कि मैंने ऑलरेडी आपको समझाया हुआ है अपने स्टार्टिंग वीडियोस में। अगर आप जाके सर्च कीजिएगा टेक्स्ट के बारे में तो वहाँ पे आपको ये पूरा का पूरा मैंने समझाया हुआ है, आपको हर एक ऑप्शन मैंने आपको बहुत डिटेल में समझाया हुआ है। और उसके बाद में यहाँ पे लास्ट ऑप्शन दिया गया है ग्लिम्स, जिस तो जैसे आप ग्लिम्स पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए ग्लिम्स का भी यहाँ पे डॉकर ओपन होकर के आ जाएगा और यहाँ पे आपको ग्लिम्स के भी सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। ऑलराइट, तो कुछ इस तरीके से हम यहाँ पे कंप्लीट Text Menu को हमने एक्सप्लेन किया हुआ है, समझा हुआ है। I hope आपको पूरी video अच्छे समझ में आई होगी। अगर अभी भी कोई डाउट है तो आप अपना डाउट मुझे इसी video के कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। मैं नेक्स्ट video में कोशिश करूंगा कि आपको वो डाउट्स क्लियर कर दूं या एक सेपरेट video आपको मैं उस पर बना करके दे दूं। अब बढ़ते हैं आज के सवाल के ऊपर। मैंने आपसे पूछा था कि अगर हम ए थ्री साइज़ के पेपर को सेंटर से इक्वली डिवाइड करेंगे तो हमको क्या पेपर साइज़ मिलेगा। इसका सही आंसर है option B, A four size. अगर हम लोग ए थ्री साइज़ के पेपर को सेंटर से इक्वली डिवाइड करेंगे तो हमको ए फोर साइज़ के दो पेपर्स मिलेंगे। ऑलराइट, तो फिर से मिलते हैं अपने नेक्स्ट video में एक नए टॉपिक के साथ में। Till then, good bye.